आज का वीडियो मुख्य रूप से उन सभी लोगों के लिए है जो कहते हैं कि जीडीएस में कंप्यूटर सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं होती है, या जिनको डाउट है कि आपकी यानी कि प्रयागदास तोमर कंप्यूटर एजुकेशन जो संस्था है हमारी, इस संस्था का सर्टिफिकेट वैलिड होगा कि नहीं होगा, और कुछ लोगों को ये भी नहीं पता कि वेरिफिकेशन किस प्रकार से किया जाता है। तो ये तीनों सवालों का जवाब आपको दिखाऊंगा। साथ ही साथ ये जो लेटर जीडीएस की तरफ से हमारी संस्था को आए हैं उसको भी आपको दिखाऊंगा डिटेल में। और यहाँ पर तीन लेटर अभी हमारे पास है, एक तो मिर्जापुर से आया हुआ है, एक औरंगाबाद का है और एक सीधी डिस्ट्रिक्ट का है। ये तीन लेटर दिखाऊंगा। और मुख्य रूप से जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये है, ये जो लेटर आया है इस लेटर में आप देखेंगे यह है department of post India, inspector of post Chunar sub division Mirzapur. ये यहां से आया हुआ है हमारी संस्था प्रयागदास तोमर कंप्यूटर एजुकेशन को। और यहां पर देखेंगे लिखा हुआ है सब्जेक्ट है regarding verification and genuineness of computer certificate grade card. ठीक है, तो यहां पर ये जो लाइन लिखी है ना, इस लाइन को आप पढ़ेंगे तो आपको भी चीजें समझ में आएंगी। यहां पर लिखा है as per notification for the post of Gramin Dak Sevak cycle three 2021 Uttar Pradesh circle rect GDS online engagement UP 2021 8 candidate should have computer knowledge and will be required to furnish basic computer training course certificate of at least 60 days duration from any computer training institute run by central government, state government, university board, private institute, organization। ठीक है, तो ये जानकारी साफ-साफ यहां पर इस लेटर में जो हमारे पास आया हुआ है, इस लेटर में लिख के आ रही है कि भैया जिनका हो रहा है उनको रिक्वायरमेंट है। ठीक है, तो अगर आपके पास ये लेटर रहेगा, यानी कि ये जो सर्टिफिकेट है आपके पास रहेगा, तो ये सर्टिफिकेट आपके पास अधिक नहीं हो जाएगा। अधिक नहीं होने का मतलब आपको काम ही आएगा। इसीलिए संस्था के माध्यम से आपके पास अगर सर्टिफिकेट नहीं है तो सर्टिफिकेट आप ले सकते हैं घर बैठे। हमारी संस्था आपकी ही मदद कर रही है कि आप घर बैठे ही इस सर्टिफिकेट को प्राप्त कर सके, आपको यहां वहां भटकना ना पड़े, क्योंकि और कोई भी सेंटर, कोई भी इंस्टीट्यूट ऐसे रजिस्टर्ड नहीं होगा गवर्नमेंट के माध्यम से जो बेसिक ट्रेनिंग का सर्टिफिकेट प्रोवाइड करवा सके। क्योंकि जो जो गवर्नमेंट की तरफ से कुछ जो यूनिवर्सिटीज की तरफ से प्रोवाइड करवाए जाते हैं वो वन ईयर का डिप्लोमा होता है, जैसे डीसीए पीजीडीसीए हो गया, लेकिन बेसिक सर्टिफिकेट या कम ड्यूरेशन के जो कोर्स होते हैं वो सब इंस्टीट्यूट प्रोवाइड नहीं करवा सकते हैं। इस कारण से जो हमारी संस्था है वो गवर्नमेंट रजिस्टर रजिस्ट्रेशन हमने करवाया है शॉर्ट टर्म कोर्सेज के लिए, आप घर बैठे सर्टिफिकेट प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, आप देखो ये तो एक लेटर हो गया, इसके अलावा और भी लेटर जो मैं आपको दिखाऊंगा। ये सीधी से आया है, शुद्ध हिंदी में लेटर दिया गया है। ये कंप्यूटर सर्टिफिकेट के सत्यापन विषयक लिखा हुआ है। उपरोक्त विषय अंतर्गत श्री रवि शंकर विश्वकर्मा सन ऑफ श्री शिव सेवक विश्वकर्मा का चयन ऑनलाइन भर्ती दो के आधार पर जीडीएस एबीपीएम डाक सेवक सेहवाल उप डाकघर सीधी प्रधान डाकघर जिला सीधी मध्य प्रदेश के पद पर हुआ है। श्री रवि शंकर विश्वकर्मा के कंप्यूटर सर्टिफिकेट की छाया पत्री संलग्न कर सत्यापन हेतु सादर प्रेषित है। ठीक है, तो ये एक हो गया लेटर। इसी प्रकार से एक तो ये लेटर आपको मैंने दिखाया, एक ये आया हुआ है, ये है औरंगाबाद बिहार से, तो उत्तर प्रदेश से ये आया हुआ है लेटर। और your kind cooperation is required to verify the submitted computer certificate basic computer course with MS office by Shri Rajneesh Kumar son of Dharmendra Kumar Das for engagement of GDS और ABPM under Daud Nagar sub division, the certificate number is, ये नंबर दिया हुआ है एंड it was issued पंद्रह बारह दो हजार बाईस। तो ये पूरा लेटर है, तीन लेटर ये हमने आपको दिखाए। अभी यहाँ पर जो इनके कवर आते हैं, देखो कै, कैसे कवर में ये सीधी वाला लेटर था हिंदी में, ये आया आपका एक बिहार वाला लेटर है जो, और इस प्रकार से ये लेटर इस प्रकार से पैक होके हमारे पास आते हैं, हमारे एड्रेस पे आते हैं, हमारी संस्था पे आते हैं। ठीक है, अच्छा अब सर्टिफिकेट की अगर बात करें तो सर्टिफिकेट देखो आज ही दो तीन सर्टिफिकेट यहां से हैं जो अभी मैं पोस्ट कर रहा हूं, तो पोस्ट करने के पहले आपको यहां पर दिखा रहा हूं। इस प्रकार से सर्टिफिकेट हमारा पैक होकर आपके घर पर पहुंचता है, जिसमें हम आपको ट्रैकिंग नंबर भी प्रोवाइड करवाते हैं। ठीक है, ये जा रहा है, कहां पर जा रहा है ये, I think ये तेलंगाना का है, ये कहाँ का है, तेल उड़ीसा का है। ये जो लेटर जा रहा है ये उड़ीसा जा रहा है, ये सर्टिफिकेट जो जा रहा है ये सर्टिफिकेट जा रहा है हमारा तेलंगाना जा रहा है, और ये जो सर्टिफिकेट ये उत्तर प्रदेश जा रहा है। तो ऑल ओवर इंडिया सर्टिफिकेट जा रहे हैं, all over India certificate valid है। जीडीएस में सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट है, अगर आपने अभी तक नहीं लिया है आपको जीडीएस की आवश्यकता, सर्टिफिकेट की आवश्यकता पड़ेगी। कंप्यूटर सर्टिफिकेट आज नहीं तो कल कहीं ना कहीं आपके काम आएगा। इस कारण से अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है, अभी डाउनलोड कर लीजिएगा Computer Gyan Kendra ऐप। ऐप के चैट ऑप्शन में आकर मैसेज करिएगा कि आपको सर्टिफिकेट की आवश्यकता है, पूरी डिटेल आपको वहां पर सेंड कर दी जाएगी।